चलिए इसी बीच एक बड़ी खबर मिल रही है, उसका रुख करते हैं। बड़ी खबर देखिए, Zee Hindustan से बीजेपी के सांसद सुब्रत पाठक ने बात की और कहा कि अखिलेश राज्य में माफियाओं की चलती थी। सुब्रत पाठक ने कहा अखिलेश की हताशा साफ दिखाई दे रही है। बड़ी खबर उत्तर प्रदेश की सियासत में किस तरीके से फेरबदल हो रहा है और सुब्रत पाठक ने कहा कि डरकर सुरक्षित सीट पर आखिर akhilesh yadav क्यों चुनाव लड़ रहे हैं, सवाल भी यहां पर उन्होंने किया। तो बड़ी खबर Zee Hindustan से बीजेपी सांसद सुब्रत पाठक ने क्या कुछ कहा, सुनिएगा।
नमस्कार, मैं इस वक्त यूपी के कन्नौज में हूं, इत्र नगरी कन्नौज, और हमारे साथ इस वक्त बेहद खास मेहमान हैं सुब्रत पाठक जी, जो कि यहां से बीजेपी के सांसद हैं। और इस वक्त चूंकि यूपी के रण के सियासी मिजाज को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कहां आखिर क्या चल रहा है, कहां का क्या सियासी गुणागणित है, इस बीच यूपी के सियासी इस रण में जबरदस्त वार पलटवार चल रहा है, जुबानी जंग चल रही है। पाठक जी, अभी देखना देखा आपने कि akhilesh yadav कह रहे हैं कि ये लुंगी वाले कहां दौड़ पाएंगे, हम तो रेस में बहुत आगे हैं।
देखो अखिलेश जी जिस जिस प्रकार की जो बातें पिछले कई दिनों से कर रहे हैं, या तो उनकी ये हताशा है और या फिर ये उनका एक फ्रस्ट्रेशन है कि शायद एक योगी जैसा एक साधारण आदमी उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बन गया और वो मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश का बन गया जिसने वास्तव में उत्तर प्रदेश में माफियावाद को समाप्त किया।
हम्म, हाँ, हम्म, हम्म, हाँ,
उत्तर प्रदेश एक जंगल राज्य उत्तर प्रदेश का हुआ करता था। यहाँ के ऊपर जिस प्रकार से गुंडे हावी रहते थे और जाति संप्रदाय के नाम पर जिस प्रकार से गुंडों को संरक्षण दिया जाता था, नहीं तो बताइए कैसे मुख्तार अंसारी बन गए, कैसे अतीक अहमद हो गए और इतने इतने ताकतवर हो गए कि वो विधायकों को दिन दहाड़े हत्या करने लगे, सड़कों के ऊपर दौड़ा के राजू पाल जैसे कि विधायक को मार दी, हत्या कर दी, कृष्णानंद राय की हत्या हो गई।
हम्म, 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 हाँ, हम्म। लेकिन लुंगी वाले बयान पर कई लोग कह रहे हैं कि आप योगी के पहनावे को लेकर आप इस तरह के बयानबाजी कर रहे हैं।
देखो, ये संतों का लगातार अपमान कर रहे हैं। इनकी नज़र में संत कौन होता है? इनकी नज़र में संत वो होता है जो गांजा पीता है। इनकी नज़र में संत वो होता है जो जो इस तरीके से जो लुंगी पहनता है।
वो तो चिलम वाले बाबा भी कहते हैं।
वो निश्चित रूप से ये संतों का अपमान करते हैं। वो किस लिए करते हैं सभी लोग जानते हैं। वो केवल एक वोट बैंक की राजनीति करते हैं।
हम्म,
वो वोट कैसे मिल जाए उसको लेकर कभी जिन्ना को ले आते हैं, कभी इस प्रकार के बयान देते हैं कि हिंदू संतों का अपमान करोगे तो एक संप्रदाय विशेष का, कट्टरपंथियों का वोट मिलेगा।
हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, ले, जी,
लेकिन वो उनको इस बात को भी समझना चाहिए कि अब देश और प्रदेश इन सबसे बहुत ऊपर उठ गया है और निश्चित रूप से अब यहाँ के ऊपर काम के आधार पर वोट मिलता है, गुंडागर्दी के विरोध में वोट मिलता है और जिसको लेकर आज योगी जी, ए, आज योगी शासन को अगर देश भर में यदि मॉडल के रूप में गिना जा रहा है तो शायद इसीलिए गिना जा रहा है।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, ये पहनावे की बात हो रही है तो अब कहा जा रहा है कि राजनीति का स्तर और कितना नीचे जाएगा।
samajwadi party कहती है शुरुआत तो आपने की, लाल टोपी जालीदार टोपी,
नहीं नहीं, नहीं देखो सीधी सी बात है कि जिस प्रकार से जो टोपी का असर, हमने तो शुरुआत नहीं की टोपी के असर तो नहीं, बिल्कुल निश्चित रूप से ये जिस प्रकार से samajwadi party की सरकार रहते हुए ये अपनी एक पहचान के अंदर साथ में जाते थे, गुंडागर्दी करते थे और जिसको गुंडों को संरक्षण मिलता था।
आपने बता दिया लाल खतरा, रेड अलर्ट। हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
और ये गुंडा कोई जाति विशेष का गुंडा नहीं होता था, गुंडा तो सबसे पहले अपनी जात पे ही हमला करता था।
हम्म। हम्म हम्म।
तो कुल मिलाकर लेकिन फिर भी इन गुंडों को संरक्षण दिया जाता था, कहीं जात के नाम पर, कहीं संप्रदाय के नाम पर, कहीं किसी नेता के करीबी के नाम पर।
हम्म। हम्म।
और ये गुंडागर्दी को मिला संरक्षण ही जो लाल टोपी को खतरा बताया था।
अच्छा, Akhilesh Yadav के बारे में ऐसी चर्चाएं हैं कि करहल सीट से वो चुनाव लड़ेंगे। मुश्किल से मुझे लगता है ऐसे सौ एक सौ दस किलोमीटर के आसपास की दूरी होगी, करहल से ही क्यों?
देखो अखिलेश जी ने जब योगी जी चुनाव लड़ने गए थे गोरखपुर, तो उन्होंने
हाँ। आप लोग कह रहे हैं कि Akhilesh Yadav ने सेफ सीट चुन ली, वो कहते हैं कि सेफ सीट तो योगी आदित्यनाथ ने भी चुन ली गोरखपुर सदर।
देखो आप एक बात बताइए, वो जिस प्रकार से योगी जी के ऊपर जाति का आरोप लगाते थे, लेकिन आपने योगी जी ने गोरखपुर गो, योगी जी ने गोरखपुर चुना, जहाँ के ऊपर क्षत्रिय समाज का कितना वोट है, बहुत थोड़ा सा वोट है।
हाँ, वो कहते हैं ठाकुरवाद। हम्म हम्म
इन्होंने कहाँ के ऊपर चुना, जहाँ के ऊपर यादव समाज का कह क्या रहे थे कि हम जहाँ से लड़ेंगे जीत जाएंगे।
हम्म
अरे तो भैया आपने कन्नौज से सांसद रहते थे, आपकी पत्नी सांसद रही।
अच्छा, यहाँ की बड़ी चर्चा थी क्योंकि कन्नौज से वो तीन टाइम सांसद भी रहे हैं और एक बार उनकी पत्नी निर्विरोध चुनी गई, मुलायम सिंह यादव भी यहाँ से चुनाव जीतते रहे हैं। यहाँ की चर्चा थी छिबरामऊ सीट से, यहाँ से क्यों नहीं चुना उन्होंने?
देखो यहाँ की जनता ने उनके उन्मादी स्वरूप को देखा है और निश्चित रूप से वही कारण है कि यहाँ की जनता ने इसको जवाब दिया।
हाँ। हम्म।
और आज उनकी यही कारण है कि यहाँ के ऊपर लड़ने की हिम्मत नहीं पड़ी, क्योंकि उनका एक जाति संप्रदाय का कहीं के ऊपर इतना वोट नहीं कि उसके आधार पर वो जीत सकें।
हम्म।
वो करहल को उन्होंने चुना है, तो निश्चित रूप से वो करहल को इसीलिए चुना है कि उनके पिताजी की सीट है और उनका जाति की बाहुल्यता है और वो जातिवाद की राजनीति करते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा देखिए, जातिवाद की बात हो रही है, आपने कहा कि देखिए वहाँ के वहाँ की सीट उन्होंने चुनी है जहाँ पर यादव बाहुल्य। ये ब्राह्मणों को लेकर बार बार samajwadi party बीजेपी पर अटैक करेगी, ब्राह्मणों का शोषण हो रहा है, ब्राह्मणों का अत्याचार हो रहा है सरकार में, और इस मुद्दे को लेकर वो एक कहीं ना कहीं पॉलिटिकल माइलेज लेने की कोशिश करते हैं।
देखो यही वो सरकार है जिसमें सही मायने में सबको न्याय मिला है, उस उस नाते ब्राह्मण को भी न्याय मिला है।
आप भी ब्राह्मण समाज से आते हैं।
नहीं, निश्चित रूप से इसको कौन ठुकरा सकता है, उत्तर प्रदेश की राजनीति में इसको ठुकराया नहीं जा सकता।
हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन जिस प्रकार से आज देखो
ब्राह्मणों की भूमिका बड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई सीटों पर डिसाइड करते हैं किसको किसकी जीत किसकी हार।
देखो ब्राह्मण सदैव से राष्ट्रवादी है और ब्राह्मण सबको साथ लेकर चलता है, वही ब्राह्मण है।
हम्म हम्म
और ये जो स्वार्थवादी लोग जो अपने आप को पहन कर दिखाने के नाम पर राजनीति में कुछ भी बोलते हैं, क्या ब्राह्मण कभी मंदिर का विरोधी हो सकता है?
हम्म हम्म
ब्राह्मण क्या भारत की संस्कृति का विरोधी हो सकता है?
हम्म
ब्राह्मण कभी इन सब चीज़ों का विरोधी नहीं हो सकता, ब्राह्मण शिक्षा का विरोधी कभी नहीं हो सकता।
हम्म हम्म
लेकिन जिस प्रकार से इन लोगों ने शिक्षा के साथ में खिलवाड़ किया, इन लोगों ने जिस प्रकार से नकल का सेंटर यहाँ जगह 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 बना दिए, उससे कहीं ना कहीं निश्चित रूप से सबका बहुत नुकसान हुआ है।
हम्म हम्म हम्म।
और एक सोची समझी रणनीति के तहत जिस प्रकार से उन्होंने लेखपाल की भर्ती तो अपनी जात के लोगों को कर दो, पुलिस की भर्ती तो अपनी जात के लोगों को कर दो।
हाँ। हाँ।
किस प्रकार से स्थिति आई थी आपने देखा होगा कि एक वो ब्राह्मण लड़की थी जिसने परीक्षा दी थी और उसके सफ़ेदा लगा के उसके नंबर कम कर दिए थे कि उसने आत्म आत्महत्या कर ली थी।
हम्म। हम्म हम्म
कारण क्या था कि एक जाति विशेष का उस समय पर शासन था और उनके लड़के की नौकरी लग जाए, उसके नंबर बढ़ा दिए गए, उसके घटा दिए गए।
हम्म।
तो इस प्रकार से उनके साथ होता था। उत्तर प्रदेश में शायद ही कोई ऐसा विद्यालय उत्तर प्रदेश में महिला लड़कियों का होगा जिसके बाहर जिहादी गुंडे ना खड़े रहते हों, पच्चीस पचास गुंडा हर उसके बाहर।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे ज़्यादा लव जिहाद की घटनाओं में सबसे ज़्यादा टारगेट कौन होता था? ब्राह्मण की बेटी होती थी।
हम्म।
यानी तो किसने नहीं देखा है, सब उत्तर प्रदेश में जानते हैं।
हम्म।
आज इनको सबको आज आज उसके साथ में रोकथाम हुई है।
हम्म।
आज निश्चित रूप से हमारी बेटियों को लव जिहाद का शिकार नहीं बना सकते।
हम्म।
आज हमारे यहाँ जिस प्रकार से आज को, कोई भी नौकरी है तो उसमें बाकायदा मेरिट के आधार पर चयन होता है, तो उसको न्याय मिलता है, सबको न्याय मिलता है।
हम्म। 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 अच्छा, अपर्णा यादव की एक तस्वीर आज आई है, मुलायम सिंह यादव से पैर छू करके आशीर्वाद ले रही है वो, और मुलायम सिंह यादव भी आशीर्वाद दे रहे हैं। इस तस्वीर के कई सियासी मायने लोग अलग अलग तरीके से निकाल रहे हैं। आपके लिए, सुब्रत पाठक जी के लिए इस तस्वीर के क्या मायने हैं?
देखो, जब विरासत की लड़ाई होती है तो ये सब चीज़ें देखने को आती हैं।
हाँ।
कुल मिलाकर वहाँ तो विरासत को लेकर लड़ाई है। मुलायम सिंह जी के कारण से अखिलेश जी नेता बन गए। अब अखिलेश जी नेता बन गए तो उनके छोटा बेटा, तो छोटा बेटा अपना हक मांगेगा, नहीं मिलेगा तो वो अब अगर एकाधिकार उन्होंने कर लिया है तो वो तो अपना हक मांगेगा मांगेगा।
हम्म।
हर घर का किस्सा है ये।
हम्म।
तो कुल मिलाकर वहाँ विरासत की लड़ाई है और ये उसी का एक पार्ट है।
हाँ। आप यहाँ के सांसद हैं, इस बार जो तीनों की तीनों सीट वो बीजेपी अपने पाले में ले आएगी, और ये खास तौर पर सदर सीट जो सुरक्षित है, जो samajwadi party का गढ़ है।
देखो, कौन आएगा कौन जाएगा ये तो जनता तय करती है।
हाँ, हाँ, हाँ।
हम लोगों ने जब पाँच साल मौका मिला, हमारे प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी ने, हमारे मुख्यमंत्री माननीय योगी जी ने पूरी निष्ठा के साथ में काम किया है और कोई भाई भतीजावाद नहीं किया।
हम्म, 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 हम्म,
जिस प्रकार से पहले कुछ चंद लोगों का ही विकास होता था वो भी इस सरकार में नहीं हुआ है।
हम्म,
और सही मायने में जो पंक्ति में खड़े हुए सबसे आखिरी हैं, और हमने कभी उनकी जाति नहीं पूछी कि तुम्हारी जाति क्या है, तुम्हारा संप्रदाय क्या है, क्योंकि गरीब की कोई जात नहीं होती, गरीब तो हर जात में है और गरीब को उसके तक संसाधन पहुंच जाएं, सरकारों का यही काम है।
हम्म, हाँ, हाँ, हम्म, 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 हाँ, हाँ,
गरीब के साथ किसी प्रकार की बंदर बांट ना हो, तो ये काम सरकार का है।
हम्म,
कानून व्यवस्था चुस्त दुरुस्त रहे, ये काम सरकार का है।
हम्म, हम्म,
तो सरकार ने ईमानदारी से अपने काम को किया है और जनता भी इस चीज़ को देख रही है।
हम्म, हम्म, हम्म। चलिए, हमारे साथ सुब्रत पाठक ये कह रहे हैं कि सरकार ने ईमानदारी से काम किया है, अब ये जनता जनार्दन को तय करना है कि वो किसके पक्ष में जनादेश देती है। बहुत बहुत शुक्रिया सुब्रत जी हमसे बातचीत करने के लिए। कैमरा पर्सन अमित के साथ प्रत्यूष खरे, कन्नौज, जी मीडिया।